मेरे चैनल पे ऐसे बहुत सारे व्यूअर्स आते हैं जिन लोगों के एक कॉमन क्वेश्चन रहता है कि parts कहाँ से मिलेगा। इसका एक सिंपल आंसर है सर्विस सेंटर से। आप चाहे कोई भी बाइक यूज़ करते हो, हीरो का बाइक यूज़ करते हो तो हीरो का जो parts है वो हीरो के सर्विस सेंटर से ही मिलेगा। टीवीएस का बाइक यूज़ करते हो तो जो parts है वो टीवीएस के सर्विस सेंटर से ही मिलेगा। Now relax, I know कि आपको parts नहीं मिल रहा है तभी आपने जाके क्वेश्चन किया है। तो सबसे पहले आपको अगर ये समझ में आ जाए कि parts इजीली मिलता क्यों नहीं है तो आपका ये जो गुस्सा है शायद थोड़ा ठंडा हो जाए। पहले आप ये बताइए, आप खुद से ही सोचिए, ऐसा कितना बाइकर्स है जो अपना बाइक का जो parts है उसको टाइम टू टाइम चेंज करते हैं। होपफुली आप एक बाइक एंथुसियास्टिक पर्सन है तभी आप जाके ये वीडियो को देख रहे हैं, तो आप शायद कभी ना कभी ये चीज़ सड़क पे नोटिस किए होंगे कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन लोगों का जो बाइक का चेन है और लूज होकर ऐसे ज़मीन पर लटक रहा है, मतलब उसको एडजस्ट करना तो दूर के बात है, ज़िंदगी में उसको ल्यूब भी नहीं किया है वो, और वो बंदा उसको ऐसे ही चलाएगा जब तक ना चेन टूट के एकदम ज़मीन पे गिर ना जाता है। तो आप खुद ही बताइए, अगर कल के डेट में वो जो बंदा है उसके बाइक में अगर इंजन कंप्रेशन का प्रॉब्लम आ जाता है तो आपको क्या लगता है वो कल जाके पिस्टन सिलेंडर सब चेंज कर देगा? नहीं करेगा। लोग डरते हैं खर्चा करने में, लोगों के पास इतना पैसा होता नहीं है। आपके और मेरे जैसे लोग बहुत कम है। इंडिया में जितना भी लोगों के पास बाइक है उसके साथ कंपेयर किया जाए आपके और मेरे जैसे लोगों का, जो लोग बाइक का टाइम टू टाइम मेंटेनेंस करते हैं, केयर करते हैं, parts को चेंज करवाते हैं, ऐसे लोगों का काउंट आपके और मेरे जैसे लोगों का काउंट बहुत कम है। आपको यूट्यूब में ही ऐसा वीडियोस मिल जाए कि लोग बाइक का इंजन ऑयल चेंज करवाने आ रहा है गैरेज में पंद्रह हज़ार बीस हज़ार किलोमीटर चलाने के बाद, मतलब वो जो इंजन ऑयल निकल रहा है उसमें इंजन ऑयल छोड़ के बाकी सब कुछ है, ऐसा हालत हो गया है। तो ऐसे लोगों के बीच में आपके और मेरे जैसे लोगों का काउंट इतना कम हो गया है कि जो सर्विस सेंटर है, सर्विस सेंटर वालों को भी आदत लग गया है कि इतना सारा parts रख के हम करें क्या। इसीलिए कॉमन parts आपको इजीली मिल जाएगा, ब्रेक पैड मिल जाएगा, एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर, ये सब इजीली मिल जाएगा। बट थोड़ा भी अनकॉमन parts आप ढूंढने जाएंगे जिसका काम इजीली होता नहीं है, लोग जहाँ पे काम नहीं कर पाते खर्चे के डर से, तो जो पार्ट है उस तरह का parts आपको मिलने वाला नहीं है सर्विस सेंटर में। इसीलिए अब जब भी थोड़ा अनकॉमन parts ढूंढने जाएंगे, जैसे muffler gasket, buffer chain, intake manifold, इस तरह का parts आप ढूंढने जाएंगे तो आपको मिलेगा नहीं। इसके साथ ही साथ अदर्स रीजन भी है, जैसे कंपनी भी चाहता है उसका ज़्यादा प्रॉफिट हो, तो आपका जो बाइक का चेन है, चेन स्प्रॉकेट का जो सेट है वो आपको इजीली मिल जाएगा। बट आप सिर्फ ड्राइव चेन स्प्रॉकेट को खरीदने जाएंगे तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि चेन स्प्रॉकेट का जो सेट है छब्बीस सौ अट्ठाईस सौ रुपये का आता है और ड्राइव चेन स्प्रॉकेट में ही ज़्यादातर प्रॉब्लम क्रिएट होता है, मतलब initial problem drive chain sprocket से शुरू होता है, बट उस स्प्रॉकेट का प्राइस है चार सौ रुपये, वो आपको मिलेगा नहीं। तो ये एक पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट ये भी है, सर्विस सेंटर का जो वर्कर है वो भी कामचोर है। आपका जो मास्टर सिलेंडर है, फ्रंट ब्रेक का ही मास्टर सिलेंडर को पकड़ लेते हैं, मतलब मास्टर सिलेंडर के अंदर जो छोटा छोटा parts रहता है, जैसे पिस्टन हो गया, गैस्केट हो गया, उसका एक रिपेयरिंग किट आता है, तो उसका मेंटेनेंस करना टाइम कंज्यूम वाला काम है, थोड़ा ज़्यादा काम करना पड़ेगा। तो इसीलिए सर्विस सेंटर के पास अगर रिपेयरिंग किट होगा भी तो शायद आपको बोल देना नहीं है, आप सीधा आपको बोलेगा सीधा मास्टर सिलेंडर ही चेंज कर लो, तो इससे फायदा भी ज़्यादा है, काम भी कम करना पड़ेगा। तो ऐसे ही तीन चार रीजन सब एक साथ कॉम्बाइन होकर जो parts का अनएबिलिटी है उसको क्रिएट कर देता है।
एक और पॉइंट है, सर्विस सेंटर का लोकेशन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि वहाँ पे parts मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर छोटे शहर में कोई सर्विस सेंटर है तो आप भूल ही जाइए, वहाँ पे आपको अनकॉमन parts मिलेगा ही नहीं। वही common parts, engine oil, air filter, oil filter, ये सब आपको मिल जाएगा। बाकी थोड़ा भी अनकॉमन parts आप ढूंढने जाएंगे तो आपको नहीं मिलेगा। थोड़ा बड़ा शहर में जाएंगे तो वहाँ पे थोड़ा parts का अवेलेबिलिटी ज़्यादा रहेगा, थोड़ा अनकॉमन जो parts रहता है वो भी आपको मिल जाएगा। उससे भी बड़ा शहर या फिर मेट्रो सिटी में जाएंगे, वो सब शहर में जाके थोड़ा बेटर parts का अवेलेबिलिटी आपको मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट, मतलब ऐसे लोकेशन का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे जाएंगे तो आपको parts का जो वाइड वैरायटी है सब आपको अवेलेबल हो जाएगा मोस्ट ऑफ द टाइम। और इसके बाद आता है वेयर हाउस। वेयर हाउस हमेशा मेजर सिटी में ही आपको मिलेगा, कोई छोटा मोटा शहर में नहीं मिलेगा, बड़े शहर में भी नहीं मिलेगा। बहुत बड़ा शहर है या फिर मेट्रो सिटी है वहीं पर आपको वेयर हाउस मिलेगा। और ये जो सर्विस सेंटर वाले हैं एक्चुअली ये वेयर हाउस से ही parts मांगवाता है, कंपनी के साथ कोई डायरेक्ट लिंक नहीं रहता है। मतलब जो टीवीएस का मेन कंपनी है वो है तमिलनाडु में, तो आपके शहर में जो सर्विस सेंटर है वो तमिलनाडु के साथ उसका कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है। तमिलनाडु के साथ जो वेयर हाउस रहता है ओवरऑल इंडिया में ऐसा ढेरों सारा वेयर हाउस है, उस वेयर हाउस का लिंक रहता है। और सर्विस सेंटर वाले अपना जो नज़दीकी वेयर हाउस है उस वेयर हाउस से जाकर जितना भी parts का रिक्वायरमेंट है उनके पास मतलब ज़रूरत है वो लेके आते हैं। जस्ट फॉर माई एग्जाम्पल, मैं सिक्किम में रहता हूँ, मेरा नज़दीकी नियरेस्ट जो सबसे बड़ा टाउन है वो है सिलीगुड़ी। तो मैं भी जाता हूँ सिलीगुड़ी का वेयर हाउस पे और वहाँ से जाके जितना भी parts का मुझे रिक्वायरमेंट पड़ता है वो मैं उठा के लाता हूँ। वो भी ऐसा नहीं कि वहाँ पे हंड्रेड परसेंट अवेलेबल है, वहाँ पर भी ऐसा बहुत सारा parts है जो नहीं मिलता है, बट हाँ मोस्ट ऑफ द parts वहाँ पे मिल ही जाता है। मतलब आप समझ लीजिए कि 95% parts मिल जाएगा, 5% नहीं मिलेगा। मतलब सिलीगुड़ी का जो वेयर हाउस है वहाँ पर तो नहीं मिलता है। तो आप भी वेयर हाउस से डायरेक्ट parts खरीद सकते हैं, ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। तो होपफुली अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि आपको अगर parts खरीदना है तो आपको एग्जैक्टली कहाँ पे जाना है। तो आप अगर कोई छोटा मोटा शहर में रहते हो तो हो सकता है आपको थोड़ा लॉन्ग ट्रैवल करना पड़े आपका जो नज़दीकी बड़ा टाउन है वहाँ तक पहुँचने के लिए, क्योंकि होपफुली वहाँ पे आपका जो parts का रिक्वायरमेंट है वो मिल जाए। ऐसा कोई गारंटी नहीं है, आप चाहे फ़ोन भी करके जा सकते हैं आपको अगर कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाता है तो, बट प्रोसेस आपको समझ में आ रहा होगा होपफुली। तो ये तो था offline प्रोसेस, बट मैं आपको ये बता दूं कि बाइक का अगर parts आपको खरीदना है तो offline प्रोसेस ही बेस्ट होता है। बट फिर भी as a optional, as a alternative आपको मैं थोड़ा online प्रोसेस के बारे में भी अब बता दूं। तो सबसे पहले ये है टीवीएस का अपना ही वेबसाइट, खुद का ही वेबसाइट है, और जितना भी वेबसाइट का मैं अभी नाम बताने वाला हूँ सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप अगर देखेंगे parts में जाएंगे, यहाँ पे motorcycle पर क्लिक करेंगे तो जितना भी टीवीएस का motorcycle है सबका नाम यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है। मैं अगर Apache 200 में जाऊँगा तो, तो motorcycle का जो पार्ट आपको रिक्वायरमेंट है वो कहाँ पे सिचुएटेड है। जस्ट लाइक मुझे कार्बोरेटर चाहिए तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा क्योंकि उसी जगह पे कार्बोरेटर रहता है। तो ये आ गया कार्बोरेटर, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो कार्बोरेटर और कार्बोरेटर रिलेटेड जितना भी पार्ट है यहाँ पे एक साइड में डायग्राम और दूसरे साइड पे उसका जो पार्ट नंबर, प्राइस सब कुछ आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करके ऐड टू कार्ट करेंगे एंड देन आप परचेसिंग के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। मन में आपका लड्डू फूट रहा है, मत फुटाइए, सब अब पानी फिर जाएगा। इसके बाद आपको जाना है कार्ट में। यहाँ पे आप जब भी जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा है चेक डिलीवरी। प्रॉब्लम यहीं से क्रिएट होता है। इंडिया में जितना भी मेट्रो सिटी है, मेजर सिटी है, सिर्फ वहाँ का ही ये डिलीवरी पिन कोड लेगा, बाकी कोई भी अदर प्लेस में ये डिलीवरी नहीं देता है। इसका यही प्रॉब्लम है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं अगर यहाँ पे कोलकाता का पिन कोड डालूंगा तो यहाँ पे दिख रहा है कांग्रेस डिलीवरी होगा, बट यहाँ पे मैं अगर सिलीगुड़ी का पिन कोड डालूंगा तो सर्विस नहीं है। बड़ा शहर मतलब मैं बहुत ही बड़ा शहर के बारे में बोल रहा हूँ, एल नहीं ट्रिपल एक्सएल साइज का जितना भी शहर है उस शहर में ही ये डिलीवरी देगा। तो यही है इसका प्रॉब्लम। तो आप अगर इस प्रॉब्लम को मिनिमाइज कर सकते हो तो आपको बस यही काम करना होगा, नज़दीकी जो सबसे बड़ा शहर है जहाँ का ये डिलीवरी पिन कोड ले रहा है वहाँ का एड्रेस पे आपको ऑर्डर करना है और डिलीवरी के टाइम आपको उस पॉइंट पे पहुँच जाना है, बस यही एक रास्ता है। बट इसके साथ मैं ये भी बता दूं, यहाँ पे जितना भी parts आपको दिखाएगा सब ऑर्डर करने के बाद हो सकता है कुछ ऑर्डर कैंसिल भी हो जाए, क्योंकि साले इन लोगों के पास भी parts का अनअवेलेबिलिटी रहता है। अब मैं क्या बोलूँ, ये जो parts आता है ये एक्चुअली तमिलनाडु से आता है, जो इन लोगों का मेन ऑफिस है, मेन वेयर हाउस है, वहाँ से आता है और वहाँ भी parts का अनअवेलेबिलिटी रहता है। तो पहले एक्चुअली ये हर जगह पे डिलीवरी देता था, करंटली जाके ऐसा सिचुएशन हुआ है, मतलब ये वाला लापड़ा हो गया है कि अभी छोटा मोटा जगह पे ये डिलीवरी नहीं देता है, बड़ा बड़ा टाउन पे देता है। पहले जब हर जगह पे डिलीवरी देता था तब मैं यहाँ से भी ऑर्डर करता था, बट प्रॉब्लम जो मैं बताया वही है, दस बारह में ऑर्डर कर दिया, पाँच छः तो कैंसिल ही होगा क्योंकि अनअवेलेबल है। तो यही है प्रॉब्लम। उसके बाद ये है द स्पेयर कंपनी, ये एक थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन है जो कोलाब्रेशन के साथ आपको जो parts है उस parts को प्रोवाइड करवाएगा। करंटली इसका जो कोलाब्रेशन है चार ही कंपनी के साथ है, जैसे आप देख पा रहे हैं Hero, Royal Enfield, TVS and Honda. तो इन लोगों के पास से भी मैं परचेस किया हूँ। टीवीएस में जाएंगे या फिर नहीं भी जाएंगे, आपको अगर parts नंबर पता है तो डायरेक्ट आप यहाँ से सर्च करके parts को आप देख पाएंगे कि क्या है क्या नहीं है। बट यहाँ से परचेस करने से पहले, मतलब यहाँ से ऑर्डर करने से पहले आप इन लोगों के साथ एक बार मेल में बात कर लीजिए या फिर फ़ोन में बात कर लीजिए। जैसे यहाँ पे दिख रहा है व्हाट्सएप का नंबर, एड्रेस भी आपको दिख जाएगा। फ़ोन करके मेल करके पहले पूछ लीजिए कि मैं ये जो parts है इसको मैं खरीदने वाला हूँ, क्या आप लोगों के पास ये अवेलेबल है कि नहीं है, क्योंकि प्रॉब्लम मैक्सिमम जगह पे सेम ही है। यहाँ पर भी आप ऑर्डर कर देंगे, उसके बाद ये लोग फ़ोन करके बोलेगा कि ये parts नहीं है, ये parts नहीं है, ऐसे ऐसे करके कैंसिल होता जाएगा। तो पहले ही फ़ोन करके पूछ लीजिए। तो फ़ोन वाला ऑप्शन इन लोगों के पास है, टीवीएस वाला के पास कोई फ़ोन वाला ऑप्शन नहीं है, ये एकदम एसबीआई बैंक की तरह है, यहाँ अपना ही भाव में चलता है ये। तो ये हो गया द स्पेयर कंपनी। तो मेनली यही दो जगह है जहाँ से आपको genuine parts मिलने वाला है, और थर्ड कोई मुझे नहीं पता कोई वेबसाइट, online वेबसाइट के बारे में जहां से आपको genuine parts मिलेगा। एक ई कॉमर्स, यहाँ से तो genuine parts ही मिलेगा, ये टीवीएस का अपना ही है, और दूसरा है थर्ड पार्टी है, बट यहाँ से आपको genuine parts मिल जाएगा। बाद बाकी मेरे पास और कोई जानकारी नहीं है, यही दोनों है। उसके बाद आता है कुछ और वेबसाइट जहाँ पे आप जो बाइक का कॉमन parts रहता है उसको आप परचेस कर सकते हैं। कॉमन parts मतलब जो थर्ड पार्टी कंपनी रहता है, जो जो कंपनी बाइक का parts मैन्युफैक्चर करते हैं। देखिए थर्ड पार्टी वाला का एक ही फंड है, उन लोगों को अपना प्रॉफिट चाहिए, तो थर्ड पार्टी कोई भी कंपनी वो ऐसा parts बनाएगा जो ज़्यादा बिकता है और जिसका प्रोडक्शन कॉस्ट भी कम होता है। तो इसीलिए आपको थर्ड पार्टी एयर फिल्टर मिल जाएगा, ऑयल फिल्टर मिल जाएगा, brake pad मिल जाएगा, इस तरह का parts आपको इजीली मिल जाएगा। बट आपको थर्ड पार्टी का कभी पिस्टन नहीं मिलेगा, सिलेंडर किट नहीं मिलेगा, क्योंकि इसको बनाना भी मुश्किल है और अगर बना भी लेता है तो बिकेगा कितना। तो सबसे पहले ये जो वेबसाइट है इसका नाम है मॉगलिक्स। तो आपको अगर बियरिंग खरीदना है बाइक के लिए तो आप यहाँ से खरीद सकते हैं। यहाँ पे मैं अगर बियरिंग सर्च करूँ तो आपका ढेरों सारा बियरिंग का वैरायटी यहाँ पे दिख जाएगा। मतलब मैं यहाँ से बियरिंग परचेस किया था इसलिए बोल रहा हूँ। तो बियरिंग के लिए आप यहाँ से खरीद सकते हैं। एक्चुअली ये जो वेबसाइट है ना, जो जितना भी इंडस्ट्रियल parts है, मशीनरीज है, इस वेबसाइट पे आराम से अवेलेबल होता है।
तो अमेजोन भी है, बट उससे बेटर है आप अगर इस तरह का मतलब मशीनरीज आप परचेस करना चाहते हैं, बियरिंग परचेस करना चाहते हैं, तो ये वेबसाइट आपके लिए बेटर हो सकता है। उसके बाद आता है स्पेरीफाई, यहाँ से भी मैं परचेस किया हूँ, तो यहाँ से सब वही थर्ड पार्टी वाला ही मिलता है, जेन्युइन आपको कुछ नहीं मिलेगा। जैसे मैं अगर टी वी एस में क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा वही ब्रेक पैड, ऑयल सील, ये वो चेन, मतलब जो होना ना होना एक ही बात है, बट कभी-कभी ज़रूरत पड़ जाता है, तो नॉलेज के लिए मैं ये सब बता रहा हूँ। उसके बाद आता है safe X bike dot com. ये जो वेबसाइट है थोड़ा क्रिटिकल टाइप का वेबसाइट है, मतलब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, एक तो क्लियरली कुछ यहाँ पे लिखा नहीं रहता है कि कौन सा parts कौन से बाइक के लिए है, और दूसरा चीज़ ये है कि parts को ढूंढना भी यहाँ पे बहुत सारा बहुत ज़्यादा मुश्किल काम होता है। बट यहाँ पे parts का कलेक्शन बहुत सारा है, जितना भी छोटा मोटा बाइक का मेरा parts है, जैसे जैसे सेल्फ मोटर का जो कार्बन ब्रास है, कार्बन ब्रास के पीछे जो स्प्रिंग है, इस तरह का छोटा छोटा पार्ट यहाँ पे मिल जाएगा, बट आपको ढूंढना पड़ेगा। ऐसा स्पेसिफिक कुछ भी नहीं लिखा रहेगा कि अपाची का इस मॉडल के लिए ही है, सिर्फ लिखा रहेगा Apache 200। अब कौन सा अपाची है, क्या है क्या नहीं है, मतलब एक तो आपके पास नॉलेज रहना पड़ेगा टोटली, आपका मोटर के अंदर कार्बन ब्रास कैसा दिखता है, कितना स्प्रिंग रहता है, ये सब का नॉलेज आपको पहले से होना पड़ेगा। उसके बाद जाके यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा कि उस तरह का कार्बन ब्रास, उस तरह का स्प्रिंग कौन सा प्रोडक्ट में दे रहा है। जैसे मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, carbon brass holder Apache 160 Swiss. इसका क्या मतलब है, self carbon brass Apache set of four Lucas type Swiss. तो आपको प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन पर कभी कुछ समझ में नहीं आएगा, तो यहाँ से परचेस करने के लिए आपको थोड़ा बहुत नॉलेज रखना पड़ेगा, तब जाके यहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। बट यहाँ पे बहुत सारा यूजफुल चीज़ें मिलता है, मैं भी यहाँ से परचेस किया हूँ। उसके बाद अमेजॉन, इसके बारे में तो ज़्यादा कुछ बोलने का जरूरत नहीं है। और फिर आता है साकाट, साकाट या क्या नाम है, सार्क कार्ट, जो भी हो, यहाँ पर भी बाइक का parts मिल जाता है। अगेन वही थर्ड पार्टी जितना भी parts है वही आपको यहाँ से मिलेगा। बट ये जो वेबसाइट है यहाँ से मैं परचेस नहीं किया हूँ। और सबसे बड़ा बात, जितना भी वेबसाइट का नाम यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ सब मेरा नॉलेज के ऊपर बेस्ड है। यहाँ पे कोई भी वेबसाइट का मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। और ये बात होपफुली आप भी समझ सकते हैं, मैं बहुत ही गरीब यूट्यूबर हूँ, सिर्फ हज़ार सब्सक्राइब ही हुआ है मेरा, तो हज़ार सब्सक्राइबर वाला यूट्यूबर को कोई प्रमोशन देगा भी नहीं। बट जो चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ, ये जो पर्टिकुलर वेबसाइट है यहाँ से मैं आज तक मैं कोई चीज़ परचेस नहीं किया हूँ, पर इसके आगे जितना भी बताया, अमेजोन तो पता ही है, ये कौन सा है, सेफ एक्स बाइक, उसके बाद स्पेरीफाई, उसके बाद मॉगलिक्स, स्पेयर डॉट कॉम, और ये इतना ये जो वेबसाइट है यहाँ से मैं सब परचेस किया हूँ और मेरे पास डिलीवरी भी आया है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। बट ये जो पर्टिकुलर वेबसाइट है यहाँ से मैं आज तक परचेस नहीं किया हूँ, तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि ये खराब वेबसाइट है, बट मुझे पता नहीं। बट बाकी जितना वेबसाइट का नाम बताया वो सब वेबसाइट से मैं ऑलरेडी शॉपिंग कर चुका हूँ। बट एट लास्ट आपको ये चीज़ जानना पड़ेगा कि सर्विस सेंटर का ये ड्यूटी नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपका जो बाइक है उसको बराबर मेंटेन रखे, जितना भी parts का रिकमेंड है वो जो parts है उसको अवेलेबल करवाए। सर्विस सेंटर में parts नहीं मिल रहा तो कोई बात नहीं, आप ऑर्डर दीजिए। ऐसा तो होता नहीं है कि बार बार आप ही को पता लगता है कि ये parts चेंज करना पड़ेगा, कभी कभी उन लोगों को पता लग जाता है कि ये जो parts है इसको चेंज करना पड़ेगा, बट ये है नहीं, तो सर्विस सेंटर वाले ही बोल रहा है कि इस parts को चेंज करना पड़ेगा, तो आप जाकर सर्विस सेंटर में बोलिए, ऑर्डर दीजिए कि ठीक है वो जो parts है वो मुझे ला दीजिए। और वो लोग जो डेट दे रहा है मतलब आपका ऑर्डर आने का, उस डेट तक आपको थोड़ा पेशेंस रख के वेट करना पड़ेगा। होपफुली आपका ये जो डेट है ये एक्सटेंड भी हो सकता है, दो से तीन बार अगर डेट एक्सटेंड भी करता है तब भी आप पेशेंस रखिए, उसके बाद आपको ये एक्शन लेना पड़ेगा। और अगर एक्शन ना लेंगे तो ये जो चीज़ हो रहा है ये भुगतना पड़ेगा आपको भी, और आपके और मेरे जैसे जितना भी टीवीएस का यूज़र है सबको भुगतना पड़ेगा। मैं स्पेशली टीवीएस का ही यहाँ पे बात कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास भी टीवीएस का बाइक है तो मेरे पास इसका नॉलेज है। करना क्या होगा, आपको जाना पड़ेगा गूगल पे और वहाँ पे जाकर आपको लिखना है टीवीएस कस्टमर केयर का मेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर। यहाँ पे आपको साफ साफ दिख रहा है customer care at the rate T V S motor dot com, ये रहा मेल आईडी। या फिर आप चाहे तो डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। मेल आईडी पे अपना जो बाइक का डिटेल्स है वो आप जरूर डालिए, आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, बाइक का इंजन नंबर, चेसिस नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर, ये सब डिटेल्स डाल के आप अगर मेल करेंगे तो कस्टमर केयर वाले आपको as a genuine customer value देगा और आप जो क्वेरी मतलब जो आप मेल करने वाले हैं उस मेल को वो लोग वैल्यू देगा। और मेल में यही लिखना है कि आप जिस पर्टिकुलर सर्विस सेंटर में गए हैं वहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो रहा है, आपको parts नहीं मिल रहा है, आपका जो बाइक का प्रॉब्लम है पिछले एक महीना डेढ़ महीना से ऐसे ही पड़ा है, ऐसे आके आप मेल करिए तो रिस्पॉन्स आपको जरूर मिलेगा। जिन लोगों ने भी मेरे वीडियोस पे कमेंट करते कि parts नहीं मिलता है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, मैं 2018 में बाइक को परचेस किया था और मैं 2018 से मैं ये सब भुगत के आ रहा हूँ, तो मुझे ये सब का बहुत अच्छा सा नॉलेज है। मैं भी ऐसा बहुत घुमा सर्विस सेंटर में, parts मिलता ही नहीं है। उसके बाद मैं मेल किया, सर्विस सेंटर में कॉल गया कस्टमर केयर वालों से, उन लोगों को पेलाई हुआ, उन लोगों ने आके मतलब फ़ोन करके क्या हुआ, क्या प्रॉब्लम है आपके पास, सब एकदम टाइट हो गया एक बार में। तो आपको भी खुद से इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, वरना आप ढीला छोड़ देंगे तो वो लोग भी ढीला ही काम करेगा, ये तो जायज़ सी बात है। बट हम लोगों का फिर भी सही है, मतलब हम लोग जैसे गरीब लोगों का जो बजाज, टीवीएस, हीरो ये सब छोटा मोटा बाइक चलाते हैं, parts के लिए तड़पना क्या होता है वो तो आप जाके जो बी एम डब्ल्यू, ट्रायम्फ ये सब चलाते हैं उन लोगों को जाके पूछिए। एक एक parts के लिए डेढ़ दो महीना तीन महीना तक वेट करना पड़ता है। इंडिया में सिर्फ वही कॉमन चीज़ brake pad, air filter, oil filter यही अवेलेबल है। कल जाके अगर कहीं पे आके ठोक देता है, अगर हैंडल टेढ़ा हो जाता है, लीवर टूट जाता है, वो एक लीवर के लिए उसको तीन से चार महीना वेट करना पड़ेगा, वो बाहर से आएगा parts तब जाके उसके बाइक में लाएगा, वो भी तीन चार महीना बाद आएगा कि नहीं आएगा उसका कोई गारंटी नहीं है। और ये जो तीन चार महीना है उसका बाइक गैरेज में ऐसे ही पड़ा रहेगा, वो यूज़ भी नहीं कर पाएगा। तो यूट्यूब में आप देखते हैं कि बारह सौ पचास जी एस लेकर घूम रहा है बंदा, बहुत खुश है। एक parts अगर टूट जाएगा तो आपको वो बंदा रोते हुए नहीं दिखेगा, क्योंकि वो बंदा नहीं रोएगा, उसका आत्मा रोएगा। ब्रेक लीवर टूट जाएगा तो बिना ब्रेक का बाइक भी नहीं चला पाएगा, तीन चार मास बाइक ऐसे ही गैरेज में पड़ा रहेगा। बट ये जितनी बातें मैं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं ये सब पहली बार बोल रहा हूँ, मेरा जो अदर वीडियोस है वहाँ पर भी मैं हल्का फुल्का इसके बारे में ऑलरेडी प्रीवियसली डिस्कस किया हूँ। आप अगर वो वीडियोस को नहीं देखे तो इसका मतलब यही है कि आप न्यू व्यूअर्स है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल. और आप अगर पुराने व्यूअर है तो आपको स्किप करके वीडियो देखने का बहुत गंदा आदत है, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। तो आप इस दो वीडियो को देख सकते हैं, यहाँ पर भी मैं टीवीएस का सर्विस सेंटर और parts के रिलेटेड कुछ कुछ बातें बोला हूँ। और आप अगर टीवीएस अपाचे यूजर है तो ये वीडियो तो आपको जरूर देखना चाहिए। तो बस यही था एक छोटा सा कहानी बाइक के parts के रिलेटेड। तो लास्ट में बस एक ही कहावत याद आता है, गंदा है बट धंधा है।